हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे यूट्यूब चैनल apaka health guru में स्वागत है। तो यहाँ पर हम लेबोरेटरी रिपोर्ट्स को समझने के लिए अलग-अलग वीडियोस की सीरीज बना रहे हैं। आगे हमने एक वीडियो बनाया था ईएसआर के बारे में, तो वह भी आप जरूर देख लीजिए। इस वीडियो में हम c-reactive protein के बारे में आपको समझाने वाले। c-reactive protein यानी कि सीआरपी, यह सीआरपी का लेवल अगर हमारे शरीर में कोई एक्यूट इन्फ्लेमेशन है तो इनको जानने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टेस्ट माना जाता है। अगर हम ईएसआर के साथ इनकी कंपैरिजन करें तो crp test बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव और बहुत ही ज़्यादा एक्यूरेट माना जाता है। इसीलिए आप ईएसआर की जगह पर crp test पर ज़्यादा ध्यान, ज़्यादा भरोसा कर सकते हो। तो पहले समझ लेते हैं कि c-reactive protein होता क्या है। जब भी हमारे शरीर में कोई इन्फ्लेमेशन स्टार्ट होता है तो हमारे शरीर में लीवर या c-reactive protein को रिलीज करता है। फिर यह c-reactive protein हमारे शरीर में इम्यूनिटी पैदा कर देता है और यह इम्यूनिटी की वजह से ही डब्ल्यूबीसी यानी कि वाइट ब्लड सेल, जो भी सेल डेब्राइस यानी कि जो सेल की डेड बॉडीज होती है, फॉरेन सब्सटेंस होते हैं जो कि हमारे शरीर में एंटर हुए हैं, माइक्रोब्स यानी कि वायरस, बैक्टीरिया, तो अलग-अलग जो जीवाणु होते हैं वह या तो फिर कैंसर के सेल उनको पकड़ में लेते हैं, उनको डाइजेस्ट कर देते हैं और हमारे शरीर को नुकसान, नुकसानी से बचा लेते हैं। तो c-reactive protein हमारे शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। यह c-reactive protein अगर हमारे शरीर में बढ़ जाता है तो यह एक्यूट इन्फ्लेमेशन का इंडिकेशन देता है। अलग-अलग इंफ्लेमेटरी कंडीशन या तो फिर नॉन इंफ्लेमेटरी कंडीशन में यह c-reactive protein हमारे शरीर में बढ़ जाता है। तो जान लेते हैं कौन-कौन सी इंफ्लेमेटरी कंडीशन होती है। इंफ्लेमेटरी कंडीशन जैसे कि आरए यानी कि रूमेटिक आर्थराइटिस, एसएलई यानी कि सिस्टेमिक ल्यूपस एरिथेमेटस, आईबीडी यानी कि इंफ्लेमेटरी बाउल डिसीज, ऐसी इंफ्लेमेटरी कंडीशन में यह c-reactive protein बढ़ जाता है। इनके अलावा अगर बैक्टीरिया, वायरस या तो फंगल की कोई इन्फेक्शन लगी है, जैसे कि टीबी में होता है या तो फिर न्यूमेटिज्म में होता है, ऐसी अलग-अलग कंडीशन में भी यह सीआरपी का लेवल बढ़ जाता है। मलाइग्नेंसी यानी कि अगर आपके शरीर में कैंसर हुआ है तो इसमें भी यह सीआरपी लेवल बढ़ जाता है। अगर हमारे शरीर को कोई जी, कोई भी जगह पर इंजरी हुई है या तो फिर बर्न्स हुआ है या तो फिर कोई जगह पर नेक्रोसिस हुआ है, यानी कि हमारे शरीर में किसी भी जगह पर किसी भी तरह की इंजरी हुई है और हमारे टिश्यूज डैमेज्ड हुए हैं तो यह सीआरपी लेवल बढ़ जाता है। अगर हमारे शरीर में कोई भी जगह पर एलर्जिक रिएक्शन हुआ है तो इसमें भी यह बढ़ जाता है। हार्ट की अलग-अलग तकलीफ में भी c-reactive protein का लेवल बढ़ जाता है। इनके अलावा नॉन इंफ्लेमेटरी कंडीशन होती है, इसमें भी इनका लेवल बढ़ता है, जैसे कि उम्र के साथ इनका लेवल बढ़ता जाता है और लेडीज में प्रेगनेंसी के दरमियान भी यह सीआरपी का लेवल बढ़ा हुआ आपको दिखेगा।
अभी जान लेते हैं कि इनका नॉर्मल लेवल कितना होना चाहिए। रिसर्च से मालूम पड़ा है कि 0.8 mg पर लीटर से लेके 3 mg पर लीटर इनका लेवल होता है जनरली बॉडी में। अगर कोई भी जगह पर इंफेक्शन लगता है तो इनका लेवल 200 mg पर लीटर से लेके 500 mg पर लीटर लीटर तक इनका लेवल पहुंच सकता है। इनका लेवल बहुत ही जल्दी से हमारे शरीर में बढ़ता है। जैसे ही इन्फ्लेमेशन स्टार्ट होता है तुरंत इनका लेवल बढ़ने लगता है और बहुत ही जल्दी से इनका लेवल कम भी हो जाता है। हमने ईएसआर के वीडियो में देखा था कि ईएसआर का लेवल जल्दी से बढ़ता है पर उनका लेवल कम होने के लिए हफ्ते या तो महीने निकल जाते हैं, पर यहाँ पर सीआरपी का लेवल बहुत ही जल्दी से कम हो जाता है। और अलग-अलग रिसर्च से यह भी मालूम पड़ा है कि सीआरपी का लेवल और हमारे शरीर में होने वाली कार्डियोवास्कुलर डिसीज यानी कि हार्ट अटैक और स्ट्रोक जैसी अलग-अलग बीमारियों के बीच में डायरेक्ट संबंध होता है। अगर यह लेवल एक से कम है तो यह रिस्क कम होता है। अगर यह लेवल एक से तीन के बीच में है तो यह रिस्क एवरेज होती है। अगर सीआरपी का लेवल तीन से ज़्यादा है तो हमें कार्डियोवास्कुलर डिसीज होने का रिस्क बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। तो अभी समझ लेते हैं कि किस तरीके से यह सीआरपी और कार्डियोवास्कुलर डिसीज यानी कि हार्ट अटैक और स्ट्रोक के बीच में क्या संबंध है। तो अगर आपके शरीर में डायबिटीज़ है या तो फिर कोलेस्ट्रॉल का लेवल हाई रहता है या तो फिर आपका ब्लड प्रेशर भी हाई है, आप गलत लाइफस्टाइल जी रहे हो यानी कि स्मोकिंग कर रहे हो, अल्कोहल ले रहे हो या तो फिर खान पान में ध्यान नहीं रख रहे हो, तो जो आर्टरीज होती है, ब्लड वेसल्स होती है, इनकी दीवार डैमेज्ड होने लगती है, वहाँ पर कोलेस्ट्रॉल जमा होने लगता है। फिर वह जो वॉल का डायमीटर होना चाहिए वह भी कम होने लगता है, आर्टरीज की आर्टरीज की जो जगह होती है वह कम होने लगती है। इसलिए फिर हमें हमारे हार्ट को ब्लड सप्लाई सही सही तरीके से नहीं मिलती है और हमें हार्ट अटैक या तो स्ट्रोक आने की संभावना हो जाती है। यहाँ पर आर्टरीज जो डैमेज्ड होती है इनकी वजह से हमारे शरीर में सीआरपी का लेवल बढ़ता है। इसीलिए अगर आपके शरीर में सीआरपी का लेवल बढ़ा हुआ है यानी कि आपकी जो आर्टरीज है वह डैमेज्ड हो गई है या तो डैमेज्ड हो रही है, इसीलिए सीआरपी और हार्ट अटैक और स्ट्रोक आने के बीच में डायरेक्ट संबंध माना जाता है। तो यहाँ पर हमने यह सीआरपी यानी कि c-reactive protein के बारे में आपको पूरी डिटेल में इंफॉर्मेशन दे दी। अगर आपके शरीर में कोई भी जगह पर इन्फ्लेमेशन है तो आपको डॉक्टर तुरंत यह सीआरपी या तो ईएसआर का रिपोर्ट निकालने को बोलते हैं और यह रिपोर्ट अभी आप इजीली समझ पाते हो और यह रिपोर्ट का क्या मतलब होता है वह भी आप आसानी से समझ पाओगे। तो आशा रखता हूँ कि आपको हमारी इंफॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो यह वीडियो को लाइक जरूर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए ताकि सभी को हेल्प मिल पाए। और ऐसी अच्छी इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। Thank you for watching.